हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel educated Bharat में। दोस्तों, हम तैयारी कर रहे हैं ntpc CBT-2 और group d की, जिसके लिए हम डेली टॉप 30 MCQs cover करते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं, उन्हीं क्वेश्चंस के कलेक्शन में से है और ये प्रीवियस ईयर पेपर पर आधारित है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि आगे भी आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहे। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र या एटॉमिक प्लांट कौन सा है? देखिए, अगर आपको आंसर आता है तो साथ साथ कमेंट जरूर करते जाइए। करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए, तारापुर परमाणु संयंत्र भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय प्रतीक के निचले भाग में उत्कीर्ण शब्द सत्यमेव जयते किस संदर्भ से लिए गए हैं? यहाँ पे बताना है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, तो सी मुंडक उपनिषद से, ठीक है, मुंडक उपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। नेक्स्ट, अशोक के शिलालेख की लिपि क्या है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो बी ब्राह्मी लिपि, ठीक है। अशोक के जो शिलालेख हैं वो किस लिपि में लिखे गए हैं, तो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। बिहू निम्नलिखित में से किसका लोकप्रिय उत्सव है? ये तो बहुत पूछा जाता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए, असम का, ठीक है। बिहू कहाँ का लोकप्रिय उत्सव है, तो ये असम का लोकप्रिय उत्सव है। बिहू नृत्य आपने देखा होगा। यूनाइटेड किंगडम यूके में शामिल है, बताना है इनमें से क्या यूके में या यूनाइटेड किंगडम में शामिल है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा डी, ए और डी, मतलब इंग्लैंड और उत्तरी आयरलैंड, साथ में स्कॉटलैंड तथा वेल्स, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, यहाँ पे ए और सी हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन है, यहाँ पे ए और सी हो जाएगा, आपको ये याद रखना है क्योंकि ये है ना रॉन्ग हो जाएगा अदरवाइज। तो आपको क्या याद रखना है, इंग्लैंड और उत्तरी आयरलैंड, साथ ही साथ स्कॉटलैंड तथा वेल्स, ये याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, आगरा शहर को किसने बसाया? ठीक है, आगरा शहर को किसने बसाया था, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, सिकंदर लोधी के द्वारा। किसके द्वारा? सिकंदर लोधी के द्वारा आगरा शहर को बसाया गया था। विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? देखिए ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा गया है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी, तमिलनाडु में, ठीक है। विवेकानंद रॉक मेमोरियल स्थित है तमिलनाडु में। नेक्स्ट, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के रूप में उल्लेख सबसे पहले किसने किया था? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ए, सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के रूप में सबसे पहले संबोधित किया गया था।
प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन। देखिए जो तीनों गोलमेज सम्मेलन है तीनों लंदन में हुए। ये हमने तीनों गोलमेज सम्मेलन का डीपली वीडियो देखा है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो मॉडर्न हिस्ट्री ओपन करिए प्लेलिस्ट में जाकर, और जितने भी वीडियोस हैं वो सब डिटेल में हैं, आप जरूर देख लीजिए क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, केंद्रीय उत्पाद शुल्क शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, 24 फरवरी को। ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ फेब या 24 फरवरी को ये दिवस मनाया जाता है। देश का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? ठीक है, आयरन मैन या लौह पुरुष के नाम से कौन जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, सरदार पटेल। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को देश के लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। महात्मा गांधी जी को अर्धनंगा फकीर किसने कहा? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा सी, चर्चिल के द्वारा। ठीक है, चर्चिल के द्वारा महात्मा गांधी को अर्धनंगा फकीर कहा गया था। महात्मा गांधी निम्नलिखित में से किनसे अधिक प्रभावित थे? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर इसका हो जाएगा बी, लियो टॉल्स्टॉय के से बहुत ज्यादा प्रभावित थे महात्मा गांधी। ठीक है, इन्होंने टॉल्स्टॉय फार्म की स्थापना भी की थी, आपको याद होगा तो ये हमने सब डिटेल में पढ़ा है, आप जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। देखिए वैसे तो हम ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन अगर इस तरीके से हमको दे दिया जाए तो हमें कंफ्यूजन जरूर होता है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी, 1869। ठीक है, 1869 में पोरबंदर गुजरात में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। पंजाब केसरी के नाम से विख्यात थे, कौन थे? तो करेक्ट आंसर होगा डी, लाला लाजपत राय, जिनके बारे में भी हमने डिटेल में पढ़ा है कि इनकी मृत्यु जो हुई है उससे रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब साइमन कमीशन आया था और गो बैक साइमन के नारे दिए जा रहे थे तब इन पर लाठीचार्ज किया गया था और इनकी मृत्यु हो गई थी। तो पंजाब केसरी के नाम से कौन जाने जाते हैं? लाला लाजपत राय। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? तो कौन सी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, सुवर्ण रेखा। ठीक है, जो स्वर्ण रेखा है वो गंगा की सहायक नदी नहीं है, जबकि सोन, गंडक, कोसी ये सभी गंगा की सहायक नदियां हैं। किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? डी, अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, जो चाइना है उससे जुड़ी हुई सीमा किसकी है? तो अरुणाचल प्रदेश। कितने वर्ष के पश्चात राष्ट्रीय जनगणना होती है? ठीक है, सेंसस कितने वर्ष के पश्चात होता है? तो ये आंसर तो सभी को पता होगा, ए करेक्ट हो जाएगा, 10 वर्ष। ठीक है, हर 10 वर्ष में क्या होता है? जनगणना की जाती है। ठीक है, कब से स्टार्ट हुई है? वैसे तो 1872 में पहली जनगणना हुई थी, लेकिन अगर रेगुलर देखा जाए तो 1881 से हो रही है। नेक्स्ट, कांजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है तो कहाँ स्थित है ये? करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा कहाँ, कहाँ पर है? तो करेक्ट आंसर होगा सी, असम में। ठीक है, कांजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है असम में। नेक्स्ट, ऑपरेशन फ्लड से संबंधित है। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? तो करेक्ट आंसर होगा डी, डेयरी विकास। ठीक है, डेयरी प्रोडक्ट जो है उनसे संबंधित है, दूध से संबंधित है ऑपरेशन फ्लड। नेक्स्ट, धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, दोमट मिट्टी। ठीक है, कौन सी दोमट मिट्टी धान की खेती के लिए सबसे उत्तम मिट्टी है? नेक्स्ट, राणा प्रताप सागर संबंधित है, किससे संबंधित है ये? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी, जल विद्युत से। ठीक है, राणा प्रताप सागर जो बांध है वो संबंधित है जल विद्युत से। पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी किस तिथि को होती है? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा सी, चार जुलाई को। ठीक है, तीन जनवरी को सबसे न्यूनतम दूरी होती है, मिनिमम दूरी होती है, और चार जुलाई को होती है अधिकतम दूरी। ठीक है, तो तीन जनवरी और चार जुलाई ये आपको याद रखना है, क्योंकि तीन जून को उपसौर होता है और चार जुलाई को अपसौर होता है। नेक्स्ट, भारत के राज्य चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? रिपीट हो गया ये। करेक्ट आंसर क्या है इसका? बी, मुंडक उपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, ठीक है, और प्रीवियस ईयर पेपर पर आधारित है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है? ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है। करेक्ट आंसर होगा ए, ऋग्वेद से। ठीक है, कौन से वेद से लिया गया है, कौन सी पुस्तक से लिया गया है गायत्री मंत्र? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऋग्वेद। हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? करेक्ट आंसर तो सभी को पता होगा, हिंदुस्तान में रहते हैं, हिंदी तो आती है, तो करेक्ट आंसर होगा सी, देवनागरी लिपि। ठीक है, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ब्राह्मी लिपि को किसने स्पष्ट किया था? तो करेक्ट आंसर देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। करेक्ट आंसर क्या होगा? ए, जेम्स प्रिंसेप के द्वारा ब्राह्मी लिपि को स्पष्ट किया गया था। इनसे पहले और कोई नहीं पढ़ पा रहा था, जेम्स प्रिंसेप ने ही ब्राह्मी लिपि को सबसे पहले स्पष्ट किया था। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी, 28 फरवरी को। ठीक है, 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। अब आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस क्यों मनाया जाता है 28 फरवरी को। ठीक है, क्या रीजन है कि 28 फरवरी को ही राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है? ये कमेंट करके आप आंसर जरूर दीजिएगा। नेक्स्ट, राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर है बी, 29 अगस्त। ठीक है, 29 अगस्त को क्यों मनाते हैं? क्योंकि मेजर ध्यानचंद्र के जन्म दिवस जो 29 अगस्त को होता है, इसीलिए इनके जन्मदिन को हम राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट, कंप्यूटर साक्षरता दिवस किस दिन मनाया जाता है? करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? तो सी, 2 दिसंबर को। ठीक है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है। बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, तो आपको इसे याद रखना है।
अब यहाँ पे हमारे सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।